तो दोस्तों नमस्कार, आप सभी कैसे हो और आप सभी बढ़िया होंगे। तो दोस्तों ये विज्ञापन जारी हुआ है रामकृष्ण मिशन आश्रम नारायणपुर से। एंड ये टेलीग्राम में इसका एक दोस्तों पेपर कटिंग जो है वो लगा हुआ है और इससे बहुत सारे इंक्वायरी आ रहा है। सर इसके बारे में बताइए, ये रेगुलर पोस्ट है कि कैसे फॉर्म भरेंगे आदि सभी चीज़ें, तो बने रहिए वीडियो में। तो दोस्तों चलिए ये समझ लीजिए, तो ये पोस्ट मान के चलिए रेगुलर है, सरकारी है, इसमें कोई दो मत नहीं है, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं, समझते हैं क्या क्या चीज़ इसमें डिटेल्स है। तो देख लीजिए पद है, ये मिडिल स्कूल टीचर है, ये पीटीआई शिक्षक है, क्राफ्ट शिक्षक है, सहायक शिक्षक है, सबके लिए यहाँ पर दोस्तों लगा हुआ है, पेमेंट लगा है, पद संख्या, आरक्षण, ठीक है, रोस्टर सब लगा हुआ है। ये हॉस्टल वार्डन पुरुष है, हॉस्टल वार्डन महिला है। यहाँ पर देख लीजिए सहायक शिक्षक है, तबला शिक्षक, जिम्नास्ट शिक्षक, प्रयोगशाला सहायक है, सहायक वर्ग तीन है, माली है, ये मतलब यहाँ तक चतुर्थ श्रेणी सब कर्मचारी लोग हैं कहना चाहिए, ठीक है। चलिए देखते हैं इसके असली चीज़ क्या है, ठीक है। तो चलिए इसका आयु सीमा क्या चीज़ है, तो ये 35 वर्ष है और आप सभी जानते हैं, कहना चाहिए कि रिजर्वेड कैटेगरी के लिए यहाँ पर पाँच वर्ष की शिथिल किया गया है, छूट दिया गया है। महिलाओं के लिए 10 वर्ष की छूट प्रदान की गई है और टोटल मैक्सिमम आयु जो है 45 से अधिक नहीं होना चाहिए। आपको जो है किसी सेवा में तब तक नियुक्ति नहीं दी जाएगा जब तक आप मेडिकल टेस्ट में पास ना हो जाए, ठीक लीजिए, शारीरिक और मानसिक रूप से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये देख लीजिए यहाँ मेन पॉइंट है, विशेष पिछड़ी जनजाति के अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी, ठीक है। अर्थात आप समझ सकते हैं कि नारायणपुर जो है पिछड़ा क्षेत्र है, अर्थात कहना चाहिए अबूझमाड़ एरिया है, वहाँ पर विशेष पिछड़ी जो जनजाति है, मेरे को याद आ रहा है छत्तीसगढ़ में पांच जो है विशेष पिछड़ी जनजाति हैं, उनको यहाँ पर चयन में प्राथमिकता दी जाएगी। प्राथमिकता तात्पर्य ये नहीं है कि कहना चाहिए उनको उनका शैक्षिक योग्यता कम है तो भी उनको ले लीजिएगा, ऐसा नहीं, लेकिन अगर उन्होंने शैक्षिक योग्यता पूरी कर ली है तो फिर प्राथमिकता उनको दी जाएगी, यहाँ पर पक्का है, ठीक है। अगला बढ़ते हैं, चयन देख लीजिए लिखित परीक्षा और साक्षात्कार और कौशल परीक्षा के माध्यम से होगी। यहाँ पर यह महत्वपूर्ण है, देख लीजिए, मान्यता प्राप्त शासकीय और शासकीय निगम, मंडल, बोर्ड, स्वायत्तशासी संस्था, अनुदान प्राप्त संस्थाओं का ही अनुभव प्रमाण पत्र मान्य होगा। मतलब यहाँ पर अनुभव के अंक जो है मिलने वाले हैं। रामकृष्ण मिशन आश्रम नारायणपुर अंतर्गत कार्यरत कर्मचारी को पद से संबंधित कार्य करने हेतु प्रतिवर्ष के मान से तीन अंक तथा अन्य को संबंधित कार्य अनुभव हेतु प्रतिवर्ष के मान से दो अंक अधिकतम पांच वर्ष तक प्रदान किया जाएगा। मतलब जो ये रामकृष्ण मिशन में कार्यरत हैं उनको पंद्रह अंक है और अन्य जगह जो कार्यरत हैं उनको मैक्सिमम दस अंक जो है दिया जाएगा, ठीक है। चतुर्थ श्रेणी के समस्त पदों हेतु न्यूनतम तीन वर्ष का कार्यानुभव वांछनीय है। वांछनीय का तात्पर्य दोस्तों ये अगर है तो बढ़िया है, इन्हीं लोग को प्राथमिकता दी जाएगी। एंड ये देख लीजिए, विशेष रूप से कमजोर पिछड़ी जनजाति तथा स्थानीय निवासी को चयन में प्राथमिकता दी जाएगी। सीधी सी बात है दोस्तों, यहाँ तक का जो पोस्ट पोस्ट है जो स्थानीय लोग हैं उन्हीं के लिए सीधी सी बात है। तो अगर आप जो है नारायणपुर में रहते हैं, ठीक है, स्थानीय यहाँ के, तो फिर मान के चलिए आपको यहाँ पर ये चतुर्थ श्रेणी का जो पोस्ट है वो मिल जाएगा। अगला जो और महत्वपूर्ण बात है वो आप समझ लीजिए, शैक्षणिक अर्हता एवं अन्य प्रमाण पत्र आवेदन के पूर्व ही हासिल करना अनिवार्य होगा। ऐसे अभ्यर्थी जो एक से अधिक पद आवेदन के लिए आवेदन करना चाहते हैं उन्हें पृथक पृथक आवेदन प्रस्तुत करना होगा, लेकिन इतना जो पद है यहाँ से लेकर यहाँ तक इनके लिए एक ही आवेदन मान्य हो जाएगा। चतुर्थ श्रेणी के पद माली, चतुर्थ श्रेणी नियमित, चतुर्थ श्रेणी आकस्मिकता, चौकीदार, भृत्य चौकीदार, रसोईया, इनके लिए एक ही आवेदन लगेगा। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए छत्तीसगढ़ के राज्य के मूल जो है निवासी उन्हीं के लिए भर्ती निकली हुई है। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है दोस्तों ये पांचवा, अंग्रेजी माध्यम विद्यालय होने के कारण अंग्रेजी माध्यम उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी। मतलब सीधी सी बात है दोस्तों, यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक जितने भी जो पोस्ट हैं, ठीक है, ये सहायक शिक्षक, ये जितना भी कहना चाहिए सहायक ग्रेड थ्री तक, ठीक है, यहाँ पर दोस्तों उन्हीं लोग को प्राथमिकता दी जाएगी जो अंग्रेजी माध्यम में पढ़े हुए हैं, अंग्रेजी माध्यम से उत्तीर्ण है। सीधी सी बात दोस्तों, ये जो है वो आत्मानंद भर्ती है, उन लोग के लिए बन जाएगा। बस आत्मानंद जो है संविदा भर्ती है, लेकिन दोस्तों ये रेगुलर भर्ती है, सरकारी नौकरी है, राज्य सरकार से आपको सीधा जो है पेमेंट जो है मिलेगा। तो मेनली वही है, हिंदी जो पढ़े हुए हैं उन लोग के लिए हिंदी माध्यम में, उन लोग के लिए यहाँ पर कुछ विशेष नहीं है, ठीक है। बाकी आप फॉर्म जो है सबमिट कर सकते हैं, क्योंकि फॉर्म तो निःशुल्क है, फॉर्म आप जरूर भरिए। लेकिन दोस्तों जो असली चीज़ है मैंने आप लोग को बता दिया, ये जो है भर्ती एक तो स्थानीय लोगों के लिए है, ठीक है, ये चतुर्थ वर्ग जो है स्थानीय लोगों के लिए है, और बाकी जो पोस्ट है वो अंग्रेजी पास जो है अंग्रेजी माध्यम में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए है। अब बात करते हैं दोस्तों इसमें आवेदन आप कैसे कर सकते हैं, तो ये देख लीजिए इनका वेबसाइट बना हुआ है, ठीक है। प्राथमिकता का तात्पर्य दोस्तों कि उन लोग के रहते हुए, जैसे अंग्रेजी माध्यम में उत्तीर्ण अभ्यर्थी रहते हुए आपकी नियुक्ति नहीं हो पाएगी, ये प्राथमिकता है। और चूंकि पोस्ट की संख्या यहाँ पर कम है, इसलिए थोड़ा सा कहना चाहिए हिंदी से उत्तीर्ण जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए मुश्किल होगा। यहाँ पर देख लीजिए अदर देन डॉक्टर्स, डॉक्टर को छोड़कर अन्य जो भी पोस्ट पोस्ट है उनके लिए यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक यहाँ लगा हुआ है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आप लोग को दे दूंगा। आप लोग जो है मेरा सलाह है अगर फॉर्म सबमिट करना भी चाहते हैं तो ये जैसे इस सहायक शिक्षक का सोलह पद है एंड यहाँ पर छः पद है, इस जो है ज़्यादा जो संख्या में जो पोस्ट है ना उसमें आवेदन डालिए मेरे ख्याल से, ठीक है, यहाँ भी आप डाल सकते हैं। तो ये रहा जानकारी, फिर भी आपको कुछ पूछना है तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं।